Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं polynomial division, one of the most important method. आप लोग अगर टेंथ में हो तो आपको ये मेथड के जो सम है ना वो बोर्ड में हंड्रेड परसेंट आते हैं। ध्यान से सुनना, हंड्रेड परसेंट। क्यों मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं? बिकॉज ज्यादातर आप बोर्ड के अंदर polynomial division पूछते और पूछते ही। तो आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा गाइड करने वाला हूं polynomial division करते कैसे है। बहुत ही स्लो और आराम से इस वीडियो को लेने वाला हूं, तो शायद वीडियो लंबा भी हो जाएगा, लेकिन आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको समझ में आएगा कि polynomial division को कैरी आउट कैसे करना है। और मैं थोड़ा डिफरेंट वे में आपको पढ़ाऊंगा जिससे आपके दिमाग के अंदर ये पूरा सम, ये जो पूरे तीन सम है वो आपके दिमाग के अंदर बैठ जाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं हमारा ये जो आज का टॉपिक है polynomial division. देखो, divide the polynomial p of x और g of x to find quotient and remainder in each of the following. हम लोग को क्या करना है, हम लोग को polynomial division फाइंड करना है, बराबर। हम लोग को polynomial division फाइंड करना है। वो फाइंड करने के लिए वो लोग ने क्या बोला है, आपके पास जी ऑफ एक्स और पी ऑफ एक्स है। तो ये सबसे पहले मैं आपको समझा दूं जी ऑफ एक्स और पी ऑफ एक्स होता क्या है। देखो, पी ऑफ एक्स माने, पी ऑफ एक्स मतलब डिविडेंड होता है, ठीक है। पी ऑफ एक्स का मतलब होता है डिविडेंड। जी ऑफ एक्स का मतलब होता है, जी ऑफ एक्स का मतलब होता है डिवाइजर। क्या होता है? जी ऑफ एक्स का मतलब होता है डिवाइजर। और आर ऑफ एक्स का मतलब होता है रिमाइंडर। क्या होता है बच्चा? रिमाइंडर। ध्यान रहे एक एक चीज आपको, छोटी छोटी चीजें। और क्यू ऑफ एक्स का मतलब होता है क्वेश्चन। क्या होता है बच्चा? क्वेश्चन होता है। तो ये चार चीजें हैं आपके पास। पी ऑफ एक्स मतलब डिविडेंड, जी ऑफ एक्स मतलब डिवाइजर, आर ऑफ एक्स मतलब रिमाइंडर और क्यू ऑफ एक्स मतलब क्वेश्चन। तो इतनी चीजें आपके पास हो गई है। अब इसके अंदर आपको मैं सारी चीजें बताने वाला हूं, ध्यान से समझना। देखो, आपको याद होगा कि आप बचपन के अंदर इस तरह से देखो, यहां जो भी इक्वेशन रहेगा ना उसको डिविडेंड मतलब पी ऑफ एक्स, जिससे डिवाइड होगा वो जी ऑफ एक्स, जो क्वेश्चन आएगा वो क्यू ऑफ एक्स, और जो आंसर लास्ट में आता है remainder, that is R of x. अब आप छोटी क्लास के अंदर इस तरह से लिखते थे, आपको याद होगा, dividend is equal to divisor divisor into quotient quotient plus remainder. क्या कर रहा है यहां पर देखो, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो यहां पर मैं इसको इस तरह से भी तो लिख सकता हूं, p of x is equal to g of x into q of x plus क्या हो जाएगा r of x। ये आपका क्या बोलेंगे इसको हम लोग बोलेंगे एक सिस्टम है कि भाई इसको इस तरह से लिखना है कि अगर आप g of x, q of x और r of x, r of x का प्लस करोगे तो आपका p of x बनेगा। और ये आपने छोटी क्लास में बहुत अच्छे से सीखा हुआ है, ठीक है। इसको याद रखना, ये सारे इंडिकेशंस को याद रखना, सिंबल को। और अब हम जाते हैं हमारे डिवीजन पर। तो हमारे पास p of x और g of x है, है ना। हमें बोल रहे क्वोशेंट और रिमाइंडर फाइंड करो। इसका मतलब ये होता है q of x find करो और दूसरा r of x find करो। सबसे पहले आपको क्या करने का पता है, इसको इस तरह से लिख लो, किससे, इससे, ऐसे जैसे हम लोग डिवीजन लिखते हैं ना, x cube minus three x square plus five x minus three, और यहां पर लिख लो एक्स स्क्वायर माइनस टू, बराबर। ये दोनों आपने लिख लिया, x cube minus three x square plus five x minus three, और यहां पर लिख लो एक्स स्क्वायर माइनस टू। अब आगे क्या करो, आगे आप लोग अब इसको डिवाइड करना है। अब मेरी बात ध्यान से समझना, डिवाइड कैसे करोगे। यहां पर साइड पर जो भी करूंगा वो मैं आपके रेफरेंस के लिए, आपके रफ वर्क के लिए करूंगा। देखो सबसे पहले इसको लिख देने का x square x square minus two. अब क्या करने का, पहले टर्म का ध्यान से सुनना, पहले टर्म का डिग्री चेक करो। यहां पर डिग्री कितना है, थ्री है। यहां पर डिग्री कितना है, यहां पर डिग्री है टू। कितने का डिफरेंस है, यहां पर थ्री है, यहां पर टू, तो दोनों के बीच में एक का डिफरेंस पड़ रहा है। एक का डिफरेंस माने एक एक्स कम है, अगर इसको इसके बराबर होना है तो एक एक्स कम है, तो जितने एक्स कम हो ना उतने एक्स से मल्टीप्लाई करने का। जैसे कि यहां पर थ्री था, यहां पर टू था, एक का डिफरेंस था तो एक एक्स से करने का, मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक्स क्यूब, इसको इधर मल्टीप्लाई करो तो ये क्या हो जाएगा टू एक्स। जिससे भी मल्टीप्लाई कर रहे हो, जिससे भी मल्टीप्लाई कर रहे हो उसको ऊपर लिखना, ठीक है, और ये जो भी आंसर आएगा उसको नीचे। तो देखो एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब लिखना। अब ये क्या आ गया है, ये आ गया है टू एक्स, तो इसका मतलब आपको एक्स वाले टर्म के नीचे ही एक्स वाला टर्म रखना है, मतलब minus two x minus two x.
अब ये क्या हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, बराबर ना। प्लस है तो माइनस हो जाएगा और माइनस है तो प्लस। अब ये कंफ्यूजन करेगा, सर ये कैसे हुआ, तो भाई साइन चेंज करना कंपलसरी है। क्यों? क्योंकि अगर आपको, जैसे कि मैं आपको एक रिमाइंडर दूं, आप एक नॉर्मल डिवाइड करो, देखो टू टू जा फोर होता है, तो यहां पर साइन कौन सी होती थी, यहां पर साइन होती थी माइनस। तो ऐसा समझ लो ये वाली जो माइनस साइन यहां पर थी ये दोनों के साथ लग गई, तो ये प्लस में था किसमें आ जाएगा, माइनस में, और ये minus into plus, minus into minus किसमें आ जाएगा, प्लस में। इसकी वजह से यहां पर एक और स्टेप का इजाद हुआ, क्या वही स्टेप के भाई साइन चेंज करना, कि अगर ये माइनस प्लस है तो माइनस करना और माइनस है तो प्लस करना। ये कैंसल, ये कैंसल, बिकॉज हमेशा देखो प्लस माइनस, नई साइन देखने की, पुरानी साइन भूल जाने की। प्लस प्लस तो कितना आ जाएगा, सेवन एक्स, क्या हो जाएगा, प्लस प्लस कितना हो जाएगा, सेवन एक्स, और यहां से ऊपर से आएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, और यहां पर प्लस आएगा और यहां पर आएगा माइनस थ्री। आगे बढ़ते हैं, सेम स्टेप फिर से रिपीट करेंगे। क्या करेंगे, अगेन यहां पर साइड पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस टू, बराबर एक्स स्क्वायर माइनस टू। लेकिन अब देखो यहां पर एक्स स्क्वायर है, यहां पर भी एक्स स्क्वायर है, तो सेम हो गया। तो अब क्या करने का, अब तो डिफरेंस जीरो का आ गया सर आपकी मेथड के हिसाब से, यहां पर भी टू है और यहां पर भी टू है, तो टू माइनस टू तो जीरो हो गया, तो एक्स लेने की जरूरत ही नहीं है। तो क्या लेने का, उसके साथ जो नंबर है वो लेने का। या नंबर कौन सा आएगा, यहाँ पर नंबर आएगा माइनस थ्री, साइन के साथ लेने का, साइन के साथ लेने का, तो क्या आ जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और minus into minus plus six. जिससे मल्टीप्लाई करोगे उसको कहां लिखोगे, ऊपर, और ये जो आएगा उसको नीचे, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और सिक्स, नंबर के नीचे नंबर एडजस्ट करो तो प्लस सिक्स। नेक्स्ट स्टेप क्या है, चेंज द साइन, माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस। तो भाई यहां पर ये क्या आ जाएगा, अगेन ये कैंसल, ये cancel, that's it, minus plus minus. Sign change करना मत भूलना, एक स्टेप ही है। यहां पर क्या आएगा सेवन एक्स माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा माइनस नाइन। तो अगर मैं यहां पर लिखना चाहूं तो आपका जो क्यू ऑफ एक्स है, जो क्यू ऑफ एक्स है वो क्या आया एक्स माइनस थ्री, और जो आर ऑफ एक्स है वो कितना आया सेवन एक्स माइनस नाइन।
बड़ा सिंपल और बड़ा इजी वे में मैंने आपको समझा दिया रिमाइंडर और क्वेश्चन कैसे निकालना है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन का जो फर्स्ट सम था, आई थिंक मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आया होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में यस सर जरूर लिखे, ताकि मुझे समझ पे पड़े कि आपको हाँ मेरा टीचिंग समझ में आ रहा है। चलिए अब इसका सेकेंड सम हम लोग सॉल्व करते हैं। ये सम को आप कॉपी डाउन कर लीजिए। अच्छा, अब नेक्स्ट सम के अंदर क्या दिया हुआ है? नेक्स्ट सम के अंदर आप लोग को अगेन पी ऑफ एक्स तो दिया है, लेकिन पी ऑफ एक्स में अगर आप ध्यान से देखते हो तो स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब क्या? स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब x raise to four, four के बाद क्या आना चाहिए? थ्री आना चाहिए। थ्री के बाद क्या आना चाहिए? टू, पावर की बात कर रहा हूं, टू के बाद x और उसके बाद कांस्टेंट, कोई भी नंबर हो सकता है। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। देखो यहां पर प्रॉब्लम क्या है, यहां पर प्रॉब्लम ये है कि आपको x रेस टू फोर दिया है लेकिन x क्यूब नहीं है, तो उसके लिए क्या करने का, उसके लिए प्लस जीरो एक्स क्यूब लगा देने का, minus three x square plus four x plus five. Okay, ये पी ऑफ एक्स हो जाएगा आपका, यहां पर लिख लेना वही हो, भूलना नहीं। और आपका जी ऑफ एक्स, तो जी ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, अगेन जी ऑफ एक्स भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। देखो एक्स स्क्वायर, एक्स को पहले लेना पड़ेगा ना, क्योंकि एक्स स्क्वायर के बाद एक्स आता है, और प्लस वन। अब क्या करते हैं, अब मैं यहां पर इसको डिवाइड में डालता हूं, तो x raise to four minus plus sorry plus zero x cube minus three x square plus four x plus five. क्या करोगे आप लोग, आप लोग अब यहां पर ये जो है डिवाइड की प्रोसीजर करोगे। डिवाइड कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर अगेन आपको एक रफ वर्क की कॉलम रेडी कर लेता हूं ताकि आपको समझा सकूं क्या प्रोसीजर थी। पहले इसको लिख लिया जाएगा, चलो लिख लेते हैं, x square minus x plus one. अब देखो ये टू है और ये फोर है, तो कितने का डिफरेंस है, देखो ये फोर है और ये टू है, बस आपको पहला टर्म ही देखना, इसका पहला टर्म इसका पहला टर्म, बाकी सब गया टेल लेने, बाकी जो आना आया आने दो, बस खाली पहले के टर्म देखो तो दो का डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है मतलब एक्स स्क्वायर लेना पड़ेगा, तो x square into x square क्या हो जाएगा, एक्स रेस टू फोर। ठीक है, इसको इसके साथ करो तो ये आ जाएगा एक्स क्यूब, इसको इसके साथ करो तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर, साथ करो मतलब मल्टीप्लाई करो, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो।
जिससे मल्टीप्लाई किया उससे क्या करो, ऊपर लिखो, तो यहाँ पर इसको ऊपर लिखा जाएगा। ये क्या हो जाएगा, एक्स रेस टू फोर, ये क्या हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब प्लस क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। नेक्स्ट स्टेप क्या बोला था मैंने, साइन चेंज करो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, साइन चेंज हो जाएगी, प्लस है माइनस, माइनस है प्लस, प्लस है माइनस, ठीक है, सब कुछ करने का साइन वाइन चेंज। अब देखो पहले वाला तो हमेशा कचरे के डब्बे में, मतलब कैंसिल कर देने का। अब देखो प्लस प्लस कितना आएगा, प्लस, अब यहाँ पर कुछ नहीं मतलब वन तो होगा ही, तो जीरो प्लस वन, नई साइन काउंट करो, वन बचेगा, मतलब एक्स क्यूब माइनस माइनस लुखा लुखा क्या होता है, प्लस होता है, तो थ्री प्लस वन फोर होगा, मतलब क्या हो जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा प्लस फोर एक्स, और ये क्या हो जाएगी प्लस फाइव, ठीक है, क्लियर। अब यहां पर आगे क्या करना है, आगे हम लोग को अगेन द सेम स्टेप क्या करो, ये वाला जो है polynomial इसको लिखो यहाँ पर x square minus x plus one. फिर क्या करना, डिग्री चेक करना, पूछने की बात है इसमें, डिग्री कितना है टू, डिग्री कितना है थ्री, कितने का डिफरेंस है सर, एक का डिफरेंस है, एक का डिफरेंस है मतलब कितने एक्स लेने पड़ेंगे, एक एक्स लेने पड़ेंगे। देखो पहला टर्म देखने का, इसका पहला, इसका पहला, डिवाइजर का भी पहला और डिविडेंड का, ये डिविडेंड हुआ और ये डिवाइजर हुआ, ये दोनों का पहला टर्म लेना है, तो ये क्या हो जाएगा एक्स क्यूब, ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा एक्स। अब यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, जिससे मल्टीप्लाई किया उसको ऊपर लिख दिया, इसको ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करना है, और यहां पर क्या आ जाएगा एक्स क्यूब माइनस क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये प्लस क्या आ जाएगा एक्स। नेक्स्ट स्टेप क्या सिखाया था मैंने, साइन चेंज करो भाई, साइन क्या है प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगी, माइनस है तो प्लस हो जाएगी, प्लस है तो माइनस हो जाएगी। तो यहां पर ये क्या हो जाएगा, पहला वाला तो पूरा कैंसल। अब देखो माइनस प्लस क्या होगा, माइनस प्लस क्या होगा, माइनस होगा, तो क्या बचेगा थ्री एक्स स्क्वायर, लेकिन क्या आएगा माइनस आएगा। अब प्लस माइनस क्या होगा, माइनस होगा, तो क्या बचेगा यहां पर प्लस थ्री एक्स बचेगा, और ये प्लस क्या बचेगा five. Again the same step, ये आ जाने के बाद फिर से सेम क्या करना है, x square minus x plus one. अब क्या करोगे, डिग्री चेक करोगे, डिग्री भाई इसकी भी टू है, इसकी भी टू है, दोनों सेम हो गई, तो क्या करोगे उस पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई करोगे जो नंबर यहां पर आया है माइनस थ्री। अब देखो आप ऐसा मत सोचना कि भाई माइनस थ्री हमेशा आएगा, वो तो लास्ट सम में भी आ गया, इधर भी आ गया, जनरली कोई भी नंबर हो सकता है, यहाँ पर माइनस थ्री आ रहा है, तो देखो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर plus three x और ये माइनस थ्री, जिससे मल्टीप्लाई किया है बराबर उसको ऊपर लिखोगे माइनस थ्री। जो यहाँ पर आंसर आया उसको यहाँ पर नीचे चिपका दो, यहाँ पर क्या आएगा minus three x square plus three x minus three. Next step क्या करोगे, साइन चेंज करोगे, तो माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, माइनस का क्या हो जाएगा प्लस। तो भाई यहाँ पर ये भी कट है ना, क्योंकि पहले वाला तो हमेशा कट कट ही होता है, ये भी कट, तो प्लस प्लस क्या हो जाएगा एट, मतलब इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका रिमाइंडर अगर आपको क्यू ऑफ एक्स कोई पूछता है तो कितना आ जाएगा x square plus x minus three, और इसका रिमाइंडर कितना आ जाएगा, इसका रिमाइंडर आ जाएगा एट। तो देखो कितना इजी और कितना आराम से मैंने ये सेकंड वाला सम भी आपको कंप्लीट करा दिया है। अगर वीडियो समझ में आ रहा है भाई, बार बार बोल रहा हूं, अगर प-, समझ में आ रहा है तो यस सर जरूर लिखना, और डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछना। आप देखोगे तो मैंने ईच एंड एवरी कमेंट के आंसर जरूर देता हूं। चलिए इसी क्वेश्चन का एक लास्ट सम है वो अभी कंप्लीट कर लेते हैं। तो भाई अब आ चुके हैं हम लोग हमारे आखिरी पड़ाव, आखिरी क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड, लेकिन बहुत ही बढ़िया सम है। क्यों? Because यहाँ पर सब गायब ही गायब है। देखो सबसे पहले तो यहाँ पर जो गायब है उसको ऐड कर लेते हैं। क्या क्या गायब है, एक्स रेस टू फोर, फिर गायब है हमारा जीरो एक्स क्यूब, फिर गायब है हमारा जीरो एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर माइनस फाइव एक्स और यहाँ पर प्लस सिक्स, और यहाँ पर है आपका g of x, that is what, that is x square which is minus, और ये क्या हो जाएगा प्लस टू। ठीक है, फिर आपको यहाँ पर ज्यादा कोई टेंशन, बीच में एक्स डालना है तो आप डाल सकते हो, ऐसा नहीं है एक्स स्क्वायर के बाद यहाँ पर अगर आपको जीरो एक्स लेना है तो you can, and then I can write plus two. ठीक है, अब यहाँ पर आपकी ज्यादा दिमाग की जरूरत पड़ेगी, क्यों जरूरत पड़ेगी मैं बताता हूं आप लोग को। देखो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिवीजन का फॉर्मेट लिख लेते हैं, x raise to four plus zero x cube plus zero x square minus five x plus six. ठीक है, अब यहाँ पर ये है minus x square plus zero x और ये क्या है प्लस टू। ठीक है, खिचड़ी बन गई यहाँ पर, थोड़ी खिचड़ी कम बनाते हैं, minus x square plus zero x plus two. ठीक है, अब भाई यहाँ पर देखो रफ वर्क कैसे चलेगा, इसका रफ वर्क का एक कॉलम खड़ा कर लेते हैं, है ना। हमारे पास है माइनस एक्स स्क्वायर, Minus x square plus zero x और प्लस टू। अब यहां पर मुझे कुछ लेना पड़ेगा कि जिससे x रेज टू फोर आए। अब मेरी बात ध्यान से समझना, यहां पर फोर है, यहां पर टू है, तो बट ऑब्वियस है आप लोग एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई तो करोगे, लेकिन इनकेस अगर आपने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा x raise to four, that is minus. अगर आप यहां पर रखोगे वो माइनस में रहेगा, इसकी साइन प्लस आएगी, उसकी साइन प्लस आएगी, प्लस आने के बाद two x raise to four हो जाएगा। हमें तो कैंसिल करवाना है, तो कैंसिल करवाने के लिए क्या चाहिए, अपोजिट साइन चाहिए। कैंसिल करवाने के लिए अपोजिट साइन चाहिए। अब अपोजिट साइन लाने के लिए कुछ तो झोल करने पड़ेंगे ना, कुछ तो लॉजिक लगाना पड़ेगा। तो लॉजिक ये है, यहाँ माइनस लगा दो, बिकॉज माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो ये क्या हो जाएगा, x raise to four, minus into minus क्या हो जाएगा, प्लस। और यहां पर अब क्या हो जाएगा, अब हो जाएगा माइनस, माइनस क्या हो जाएगा, zero x minus zero into ये हो जाएगा जीरो एक्स क्यूब, बिकॉज ये एक्स क्यूब और ये माइनस टू एक्स स्क्वायर। अब आप लोग बोलोगे सर यहाँ माइनस क्यों रखा, देखो आंसर हम लोग को सेम टू सेम ये प्लस में है तो प्लस में ही लाना है, फिर ही हम लोग साइन चेंज करके माइनस में घुमाएंगे। तो मुझे मेरा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा कि मैं minus into minus answer plus में मिलेगा, इसलिए मुझे यहाँ माइनस रखना पड़ा। तो आपने किससे मल्टीप्लाई किया है, माइनस एक्स स्क्वायर से, और आया क्या है, x raise to four minus zero x cube minus two x square. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, चेंज द साइन, ये माइनस, ये प्लस और ये प्लस, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कट कट। ये देखो इसका कुछ काम नहीं है बिकॉज ये जीरो जीरो ही आया है, तो इसको नहीं भी लोगे तो चलेगा। डायरेक्टली अब क्या ले लेंगे, प्लस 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 हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा माइनस फाइव एक्स और यहाँ पर आ जाएगा प्लस सिक्स, ठीक है। तो अब अगेन यहाँ पर ये लिख लेते हैं minus x square plus zero x और ये प्लस टू, ठीक है। अब यहाँ पर x square x square same हो गई, तो क्या करेंगे, मैंने जस्ट सिखाया था सेम टू सेम नंबर ले लेने का टू, लेकिन अब यहाँ पर लोचा ये है कि अगर same to same number two लाना है, लेकिन ये तो माइनस टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा और हमें क्या लाना है, हमें प्लस लाना है, तो अगेन क्या करना पड़ेगा, यहाँ माइनस साइन लगा देना। तो माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस टू एक्स स्क्वायर और ये माइनस जीरो ज़ा जीरो, ये जीरो एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा minus into minus, minus plus minus, two two ज़ा फोर। जिससे मल्टीप्लाई किया है उसको ऊपर लिख देना, जिससे यहाँ पर क्या आ गया है टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पर क्या आ गया माइनस जीरो एक्स और यहाँ पर क्या आ गया माइनस फोर। नेक्स्ट स्टेप क्या है, चेंज द साइन, प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, कैंसल कैंसल। तो भाई आपका जो फाइनल आंसर है प्लस माइनस माइनस बचेगा माइनस फाइव एक्स और प्लस प्लस बचेगा प्लस टेन। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो क्यू ऑफ एक्स होगा वो क्या होगा minus x square minus two, और जो are of x था वो क्या होगा minus five x plus ten. ये थोड़ा खिचड़ी बन गई यहाँ पर भी, यहाँ पर आ जाएगा minus five x plus ten. तो इन शॉर्ट मैंने आप लोग को क्यू ऑफ एक्स और are of x दोनों समझा दिया है। तो मेरे ख्याल से आप लोग को ये क्वेश्चन नंबर वन के तीनों सम समझ में आ गए होंगे। Video कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, पसंद आया है तो Like कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर देना। नेक्स्ट Video में फिर से मिलेंगे। Till there keep watching, keep sharing, bye bye.